नमस्कार दोस्तों, Durand Cup 2024 अपने सेमीफाइनल्स की तरफ बढ़ चुका है और भाई इस बार ना सेमीफाइनल्स का क्रेज बिल्कुल अलग ही लेवल पर है। उसके पीछे का रीज़न क्या है? तो भाई उसके पीछे का रीज़न ये है कि पता नहीं कितने सालों के बाद Indian football के अंदर भाई नॉर्थ ईस्ट डर्बी होने जा रही है। कोलकाता डर्बी तो हम पता नहीं कितने टाइम से देखते आ रहे हैं, लेकिन इस बार सेमीफाइनल के अंदर भाई नॉर्थ ईस्ट डर्बी होने जा रही है, जहां पहले सेमीफाइनल में आपस में नॉर्थ ईस्ट की दो टीमें नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड FC और Shillong lajong FC भिड़ने वाले हैं, तो वहीं दूसरे सेमीफाइनल के अंदर आईएसएल की टॉप टीम्स mohun bagan और Bengaluru FC आपस में भिड़ने वाले हैं। तो मैंने सोचा भाई क्यों ना आज इस वीडियो के अंदर थोड़ी सी मैच के ऊपर बात कर ली जाए और साथ ही साथ मैच की प्रेडिक्शन भी कर दी जाए। और भाई मैं आप लोगों से भी कहना चाहूँगा कमेंट सेक्शन के अंदर ना अपनी भी प्रेडिक्शन जरूर शेयर करो। दोनों मैचेस की स्कोर लाइन कमेंट सेक्शन में प्रेडिक्ट करना और भाई फिर देखेंगे किसकी प्रेडिक्शन सबसे ज़्यादा सही निकलती है। और भाई जिसकी अगर दोनों मैचेस की प्रेडिक्शन सही निकली ना तो भाई अगली Durand Cup की वीडियो में उस भाई के कमेंट दिखाए जाएंगे और देखेंगे भाई वो कौन से महान आदमी है जिनकी दोनों प्रेडिक्शन सही निकली है। लेकिन भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, भाई जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना भाई सब्सक्राइब जरूर कर देना। आप लोग भाई सब्सक्राइब करते हो तो अच्छा लगता है भाई दिल को। तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ। तो भाई वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे पहला सेमीफाइनल, जिसको भाई बोला जा रहा है the north east derby. North East United FC और Shillong lajong FC इस पहले सेमीफाइनल के अंदर भिड़ने वाले हैं। और भाई इस नॉर्थ ईस्ट डर्बी का जो क्रेज है ना भाई वो बिल्कुल अलग ही लेवल पर पहुंच चुका है। पहले तो भाई ये सेमीफाइनल कोलकाता के अंदर होने जा रहा था, लेकिन भाई जैसे ही देखा ये नॉर्थ ईस्ट डर्बी होने जा रही है तो इस मैच को वापस से शिफ्ट करके शिलोंग में रख दिया गया है। और अब ये जो शिलोंग में मैच है ना भाई, वहां पर इस मैच का क्रेज मतलब जितना अभी तक मेरे को पता चल रहा है भाई सारी टिकट सोल्ड आउट हो चुकी है इस सेमीफाइनल की। क्योंकि भाई वहां के लोगों के लिए देखो भाई विन विन सिचुएशन है, कोई सी भी टीम जीते भाई उनकी अपनी ही टीम फाइनल में पहुंच जाएगी, अब चाहे वो शिलोंग जीते या फिर नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड जीते। लेकिन ये जो डर्बी है ना भाई, यहाँ से आप लोगों को पता चलता है कि इस टाइप की डर्बीज की Indian football को नीड है। अगर जहाँ पर एक तरफ कोलकाता की डर्बी हम इतने टाइम से देखते आ रहे हैं और भाई उसने अलग ही राइवलरी मचा रखी है Indian football के अंदर, अगर ऐसी ही चीज़ें, अगर ऐसी ही 2-3 राइवलरीज और हो जाए ना Indian football के अंदर, तो भाई ये जो इंडियन सुपर लीग की जो भी व्यूअरशिप जो यहाँ चल रही है ना, ये भाई यहाँ से यहाँ पहुंच जाएगी और पता भी नहीं चलेगा किसी को। दोनों टीम्स में से भाई देखो सबसे पहले अगर हम नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड FC के ऊपर बात करें ना तो भाई अब तक इनका सेमीफाइनल का जो रास्ता रहा है ना, बाकी टीम्स के अकॉर्डिंग मैं ऐसा मानता हूँ सबसे आसान रास्ता भाई अभी तक नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की टीम का ही रहा है। मतलब जितने इनके मैचेस हुए हैं ना, अब चाहे वो क्वार्टर फाइनल हो गया या फिर ग्रुप स्टेज हो गया, वहाँ पर इनको उतनी बड़ी टीमों का सामना नहीं करना पड़ा जितनी बाकी की सेमीफाइनलिस्ट टीम्स को करना पड़ा है। लेकिन स्टिल भाई अब तक 4 मैचेस के अंदर नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की टीम ने भाई 13 गोल मार दिए हैं और सिर्फ 1 गोल खाया है। तो मतलब यहाँ से एक चीज़ तो कंफर्म हो रही है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की कि भाई इनका जो अटैकिंग लाइन है ना काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में चल रही है और इस चीज़ से Shillong lajong FC की टीम को बच के रहने की ज़रूरत है। मतलब जो उन्होंने अपना डिफेंसिव क्लास ईस्ट बंगाल के सामने दिखाया था ना, कुछ वैसा ही भाई इनको नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड FC के सामने करने की जरूरत है, क्योंकि भाई जितिन MS और गुलेर्मो दोनों नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड FC के ये खिलाड़ी Durand Cup के अंदर second highest joint goal scorer चल रहे हैं। दोनों ने भाई अभी तक 4-4 गोल मार दिए हैं और इनके साथ साथ अटैकिंग लाइनअप के अंदर भाई नेस्टर और रिडीम तलांग भी अच्छे खासे सपोर्ट दे रहे हैं। तो यहाँ से आपको पता चलता है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड FC की जो भाई अटैकिंग लाइनअप है कितनी ज़्यादा खतरनाक है। और यह भी तब है कि पिछले दोनों मैचेस में भाई पार्थिव गोगोई जो टीम के अटैकिंग लाइनअप की एक और जान है, वो भी पिछले दोनों मैचेस में नहीं दिखे हैं। तो अभी क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि भाई पार्थिव गोगोई हमें सेमीफाइनल के अंदर खेलते हुए नजर आएंगे या फिर नहीं, क्योंकि भाई देखो सही बताऊं, अगर पार्थिव गोगोई आते हैं तो ये जो अटैकिंग लाइन है ना ये और ज़्यादा खतरनाक हो जाएगी। अगर नहीं भी आते हैं ना तो इतना ज़्यादा इस अटैकिंग लाइन को फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि जो पार्थिव गोगोई वाला काम था ना वैसा ही काम जितिन MS करके दे रहे हैं इस नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड FC की टीम को। वहीं अब दूसरी तरफ इनके अपोनेंट Shillong lajong के ऊपर बात करें ना तो भाई अभी तक Durand Cup के अंदर सभी को हैरान करते हुए नजर आ रही है ये टीम, वो भी तब भाई क्वार्टर फाइनल में जहां पर सारे ओड्स ईस्ट बंगाल के फेवर में थे, भाई उस मैच में इन्होंने सबसे बड़ा अपसेट करा Indian football का। भाई वहां पर ईस्ट बंगाल की टीम को इन्होंने 2-1 से हरा दिया अपने ही होम ग्राउंड पर, और वही सेम होम ग्राउंड पर अब North East United FC Shillong Lajong के सामने खेलने जा रही है। मतलब भाई देखो टू बी ऑनेस्ट मैं ऐसा मानता हूं जो काम इन्होंने ईस्ट बंगाल के सामने किया ना उसका डबल इनको नॉर्थ ईस्ट के सामने करने की जरूरत है अपनी डिफेंसिव लाइन में। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि भाई अभी ईस्ट बंगाल की जो अटैकिंग लाइन है ना वो भी काफ़ी सारे खिलाड़ी इधर उधर से आए हैं तो उनको भी केमिस्ट्री बनाने में टाइम लग रहा है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट की जो अटैकिंग लाइनअप है ये भाई आपस में काफ़ी टाइम से खेलते आ रहे हैं। मोस्ट ऑफ the team भी नॉर्थ ईस्ट की वही है जो पिछले सीजन खेली है, तो इसीलिए शिलोंग की टीम को यहाँ पर दिक्कत आ सकती है। तो अगर इस नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की टीम की अटैकिंग लाइनअप को रोकना है ना तो भाई Shillong lajong की टीम को जो अपना उनका डिफेंसिव स्ट्रक्चर है उसको काफ़ी ज़्यादा डिसिप्लिन रखना पड़ेगा, तब जाकर कुछ हो सकता है इस मैच में, वरना काफ़ी ज़्यादा जो ओड्स हैं और काफ़ी जो फेवरेट है इस मैच की वो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड FC ही है। वही अब मैच की प्रेडिक्शन के ऊपर भी बात कर लेना तो भाई देखो मैं तो अपनी तरफ से ऐसा मानता हूँ नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड FC मेरे लिए भाई इस मैच की क्लियर फेवरेट है, और जहाँ तक मुझे लगता है North East United FC easily Shillong Lajong की टीम को बीट कर देगी सेमीफाइनल के अंदर। और मेरी जो स्कोर लाइन रहने वाली है ना इस मैच की, नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड 3 और Shillong lajong 1। मतलब भाई मुझे ऐसा लगता है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की टीम 3-1 से Shillong lajong को हरा देगी और फाइनल में पहुंच जाएगी और अपनी पहली ट्रॉफी के भी काफ़ी करीब पहुंच जाएगी नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड FC की टीम। वहीं अब दूसरे सेमीफाइनल के ऊपर बात करें ना तो भाई ये दूसरा सेमीफाइनल ISL के जायंट्स के बीच में होने जा रहा है, mohun bagan वर्सेस Bengaluru FC। भाई ये जो सेमीफाइनल है ना दोनों ही टीमें भाई बिल्कुल अलग ही लेवल पर चल रही है। जहां एक तरफ mohun bagan की टीम पंजाब FC से बड़ी मुश्किल से भाई पेनल्टी शूटआउट पर जीत कर आई है सेमीफाइनल में, तो वहीं दूसरी तरफ बेंगलुरु FC की टीम अभी तक भाई मैं ऐसा मानता हूँ सेमीफाइनल्स के अंदर जितनी भी ये चार टीमें हैं ना सबसे अगर मुश्किल रास्ता रहा है किसी टीम का सेमीफाइनल तक आने का तो वो बेंगलुरु एफसी की टीम है। मतलब भाई मोहम्मदन को भी इनको खेलना पड़ा है, इंटर काशी भी खेले हैं क्वार्टर फाइनल में, फिर केरला ब्लास्टर्स को भी ये हरा कर आए हैं 1-0 से। तो यहाँ से भाई अभी बेंगलुरु एफसी की फॉर्म भी काफ़ी नज़र आ रही है और इसी चीज़ की वजह से ये जो सेकंड सेमीफाइनल है ना भाई काफ़ी खतरनाक सेमीफाइनल होने वाला है ये। क्योंकि भाई एक तरफ mohun bagan की डिसेंट फॉर्म के ऊपर बात कर लेना तो भाई ये भी अपने सारे मैच जीत कर ही आ रही है। इनके भाई जेसन कमिंग्स इनकी टीम के लिए हाईएस्ट गोल स्कोरर चल रहे हैं, 3 गोल मार चुके हैं अभी तक Durand Cup के अंदर। और यहाँ से अभी mohun bagan की टीम का भाई जो अब मेन टारगेट है ना वो बेंगलुरु एफसी को हराना है। मतलब mohun bagan की टीम के लिए भाई जो अब एक्चुअल में एक जो टेस्ट होने वाला है ना वो बेंगलुरु एफसी के सामने होगा, क्योंकि बेंगलुरु एफसी की टीम इस समय भाई काफ़ी सॉलिड नज़र आ रही है। क्योंकि mohun bagan की टीम जहां एक तरफ अटैकिंग लाइन में काफ़ी सॉलिड नज़र आ रही है, तो वहीं पिछले पंजाब वाले मैच में भाई हमें थोड़े से उनके डिफेंसिव लूप होल्स भी देखने को मिले हैं। अगर भाई विशाल केत ना होते तो पंजाब एफसी अभी हमें सेमीफाइनल में दिख रही होती बेंगलुरु एफसी के सामने। तो ये जो डिफेंसिव लूप होल्स है ना, इसी के ऊपर काउंटर करने की कोशिश करेगी बेंगलुरु एफसी की टीम, और वो यही चीज़ अभी तक बहुत अच्छे से करते आ रहे हैं। मतलब उनका डिफेंसिव स्ट्रक्चर जो है ना भाई वो काफ़ी सॉलिड चल रहा है। क्योंकि मैं बेंगलुरु एफसी की भी बात करूँ ना तो भाई इनकी जो साइनिंग्स रही है ना, मतलब काफ़ी सारे प्लेयर इधर उधर से लेकर आए हैं और अच्छे प्लेयर्स लेकर आए हैं। जैसे कि भाई जॉर्ज पेरेरा डियाज हो गए, जिन्होंने पिछले क्वार्टर फाइनल में केरला ब्लास्टर्स को हराने में मदद करी। एंड टाइम पे भाई एक गोल मारा इन्होंने और वही काफ़ी रहा। मतलब केरला ब्लास्टर्स के साथ तो भाई इनकी कुछ अपनी पर्सनल दुश्मनी है। एल्बर्टो नोगेरा भाई मैं ऐसा मानता हूँ बेंगलुरु एफसी की इस पूरे सीजन के अंदर मिडफील्ड की सबसे बड़ी ताकत रहने वाले हैं। अगर एल्बर्टो नोगेरा को कुछ हुआ तो भाई ये जो बेंगलुरु एफसी का मिडफील्ड है ना, मैं कह रहा हूँ भाई ये बिखर जाएगा। एल्बर्टो नोगेरा भाई वो बंदा है जो मिडफील्ड ना अटैक तो बनाते बनाते डिफेंस में भी भाई पूरी मदद करता है, और वो मतलब वो बंदा मैग्नेट है भाई बॉल के साथ, वो चिपका रहेगा बॉल के साथ। तो यही चीज़ बेंगलुरु एफसी को जरूरत थी और वही चीज़ अब इनको एल्बर्टो नोगेरा से मिलेगी। डिफेंसिवली तो बेंगलुरु एफसी की टीम भाई देखो अभी तक काफ़ी सॉलिड नज़र आ ही रही है, लेकिन अटैकिंग लाइनअप की बात करें ना तो भाई मुझे ऐसा लगता है ये mohun bagan के ना डिफेंस के अंदर लूप होल्स ढूंढकर उस पर काउंटर करने की कोशिश करेंगे। अगर इस चीज़ के ऊपर भाई ये मतलब मैं कह रहा हूँ सफल हो गए ना, ये भाई ये mohun bagan की टीम को हरा देंगे सेमीफाइनल के अंदर। बट स्टिल मुझे ऐसा लगता है भाई mohun bagan को सेमीफाइनल में हराना इतना आसान नहीं होने वाला है बेंगलुरु एफसी के लिए, क्योंकि भाई मुझे ऐसा लगता है mohun bagan के ऊपर किसी भी टाइप की सिचुएशन आ जाए ना, उस सिचुएशन में से कैसे निकलना है वो mohun bagan की टीम को आता है, और वो अभी तक हमने देखा भी है। अब चाहे भाई वो पंजाब की टीम ने उनको मतलब बैक फुट पर ले आई थी, लेकिन उसके बावजूद एंड में विनर भाई हमें mohun bagan ही देखने को मिली। तो कुछ ऐसी ही चीज़ की उम्मीद मैं इस सेकंड सेमीफाइनल के अंदर भी करूंगा, क्योंकि भाई देखो अगर मैं मैच प्रेडिक्शन के ऊपर बात करूँ ना तो भाई इस मैच में से देखो दोनों टीमों के अच्छे खासे चांसेस है, लेकिन स्टिल mohun bagan को मैं फेवरेट मान के चल रहा हूँ इस सेमीफाइनल के अंदर। मुझे लगता है भाई इस मैच की जो स्कोर लाइन होगी ना वो कहीं ना कहीं mohun bagan के फेवर में रहने वाली है और ये मैच mohun bagan में भी 2-1 से जीत जाएगी। mohun bagan 2 और Bengaluru FC 1। अब देखने वाली बात ये होगी कि भाई कौन सी टीम डिफेंस में ज़्यादा सॉलिड रहती है, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है mohun bagan इस मैच को 2-1 से जीत जाएगी। और मेरी इन दोनों प्रेडिक्शन के साथ ना भाई मैं तो देखो Durand Cup के फाइनल में North East United FC versus Mohun Bagan Super Giants होता हुआ देख रहा हूँ। तो ऑल राइट गाइस यार, आज की वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों के क्या ओपिनियंस हैं, आप लोगों के क्या प्रेडिक्शंस हैं, भाई कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करके बताना अपनी दोनों मैचेस की स्कोर लाइन। फिर देखेंगे किसकी स्कोर लाइन सबसे ज़्यादा अच्छा प्रेडिक्शन रहा है। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे की वीडियोस आप लोगों के पास आती रहे। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में अगली कहानी के साथ। जय हिंद।